Hello दोस्तों, नमस्कार, राधे राधे सभी को। तो आप लोग कैसे हैं ज़रूर बताइएगा, और आपके यहाँ ठंडी कैसे है वो भी बताइएगा। तो मेरे यहाँ ठंडी बहुत ज़्यादा अभी पड़ रही है, तीन चार दिन से। बीच में नॉर्मल हो गया था, ना ठंडी थी ना गर्मी थी, बहुत ज़्यादा स्वेटर इनर पहनने की ज़रूरत नहीं थी। जब बाहर जाते थे तो थोड़ा बहुत हल्का फुल्का कम गर्म करने वाला जैसे स्वेटर रहता है उसको पहन लेते थे, और शॉल भी लेके नहीं जाना पड़ता था। लेकिन अभी तीन चार दिन से बहुत ज़्यादा ठंडा पड़ रही है। तो यहाँ की ठंड ऐसी है कि वो चुभने वाली ठंड होती है, जो वाली है बहुत ज़्यादा नुकसान करती है ऐसी ठंड। कभी गर्मी हो जाएगी, कभी बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएगी, तो फिर सर्दी जुकाम वही हो जाता है। जब मौसम नॉर्मल हो जाता है तो लोग थोड़ा कपड़े कम पहनते हैं, और जब खूब ठंडी पड़ने लगती है तब तो पहनना ही है। तो इसकी वजह से थोड़ा सा सर्द गर्म हो जाता है। धूप तो निकल रही है लेकिन धूप शरीर में लगती नहीं है। जैसे मशीन के धुले हुए भी कपड़े जो अच्छे से गर्म हो जाते थे ना, वो चीज़ नहीं होती है कि गर्म होके एकदम कपड़े में कड़कपन आ जाए, तो उस तरह का नहीं था। तो मैं यहाँ पे नहा के तैयार हो गई हूँ और फिर जाऊँगी थोड़ा सा छत में। हस्बैंड मेरे ना भुनी हुई आलू का जो है चोखा खाने वाले, तो सुबह ही टहल के आए थे और बहुत ज़्यादा ठंडा था तो वहाँ पे आग जला लिए थे। लकड़ियाँ मैंने रखवा ली थी बाई से, तो आग हो गई थी तो बोले कि वहाँ पे आलू डाल देना, बच्चों से डलवा भी दिए थे। तो फिर बच्चे वैसे डाल के चले आए थे। तो फिर सामने वाली भाभी ने देखा कि आलू तो वैसे डाल दिए, तो उन्होंने फिर उसको दबा दिया था। तो एक बार तो मैं गई थी, फिर पलट के आए थे, लेकिन अब जाऊंगी ना तो उसको निकाल के वहीं पर छील लूँगी और छिलका ऊपर ही रख देती हूँ। तो वो थोड़े बहुत जो पौधे लगे हैं ना, जो सब्जी का छिलका निकलता है सूखा वाला, तो मैं उसी में डाल देती हूँ और पौधा अच्छा हो जाता है, सड़ के खाद हो जाता है। और मैं यहाँ पे सिंदूर लगा ली हूँ, कंघी नहीं की हूँ, वैसे ऊपर से ही कंघी कर ली हूँ। और मुझे ना तीन दिन हो गए हैं कंघी किए हुए, बस मैं ऊपर से ही ऐसे कर लेती हूँ। शाम को टहलने जाती हूँ तो भी जूड़ा बना लेती हूँ और फिर ऊपर से साल डाल लेती हूँ। तो खोल के मैं कंघी नहीं की, दो तीन दिन हो गए हैं। और फिर मैं आ गई थी छत पे, छत पे भाभी भी बैठी थी, उनसे बातें भी करते जा रहे थे। तो आलू मेरी हो गई है और मैं इसको ना पानी में डाल लूँगी ऐसे। और पानी में डालने से क्या होता है कि आलू भी धुल जाएगी, जो राख वगैरह लगी रहती है तो अच्छे से धुल जाता है और फिर जो इसका छिलका है ना, गरम आलू अगर हम पानी में डालते हैं तो छिलका इसका जो है फूल के निकल आता है। तो छिलका भी उतार देंगे हमें वैसे डायरेक्ट जो है आलू मैं राख से निकाल के ना चोखा वगैरह नहीं बनाती हूँ, कोई भी चीज़ हो, चाहे टमाटर हो, बैगन हो, आलू हो, अगर हम आग में डालते हैं ना तो उसको एक बार पानी में ज़रूर धुल लेते हैं। धुलने से क्या होता है कि राख जो लगी रहती है ना वो छूट जाती है और खाने में खिस खिस नहीं करता है, एकदम अच्छा वाला टेस्ट आ जाता है। तो यहाँ पे मैं आलू को फोड़ भी लूँगी और फिर नीचे जाऊँगी ना, भुनी हुई आलू को हमें दोबारा से भूनना नहीं पड़ता है कढ़ाई में छौंका लगाने की। अगर आपको कच्चा लहसुन मतलब लहसुन क्या कच्ची प्याज डाल के और कच्चा तेल डाल के खाना है ना, तो फिर इस तरह से भुनी हुई आलू का चोखा बहुत अच्छा लगता है। तो मैं इसमें बाद में ना कच्ची प्याज और सरसों का तेल ऐड कर दूँगी और थोड़ी सी नमक मिर्ची डाल दूँगी। और मैं यहाँ पे नीचे आ गई थी, फिर चाय नहीं पी थी ना, तो लग रहा था कि जैसे कुछ मतलब कि पेट में है ही नहीं, तो मैं यहाँ पे चाय बना के पी लेती हूँ। अदरक ख़त्म हो गई है, इनको अभी आजकल जब बोलो ना तभी अदरक लाते हैं, और गर्मियों में बिना बोले ही अदरक ला के गांजे आते हैं। तो गर्मी में तो वैसे भी अदरक गर्म करता है तो ज़्यादा अदरक नहीं खाते हैं, और ठंडी में अदरक खाना चाहिए तो ठंडी में जब बोलो कि अदरक ख़त्म हो गया है ले आना है तो ले आएंगे, और नहीं बोलो तो नहीं ले आएंगे। तो यहाँ पे मैं लौंग इलायची डाल देती हूँ, और लौंग इलायची डालने से खुशबू बहुत अच्छी आती है चाय में। मैं कभी-कभी तेज़ पत्ता भी डाल देती हूँ। तेज़ पत्ता मैं जो है खीर में भी डालती हूँ, जैसे चावल की खीर बनाते हैं ना तो उसमें भी मैं तेज़ पत्ता डाल देती हूँ। तेज़ पत्ता भी डालने से बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो मैं यहाँ पे दो कप छान ली हूँ, एक कप प्रीति को दे दूँगी और एक कप मैं ले लूँगी। और मैं बड़े वाले कप में ही पीती हूँ, क्योंकि ये बाहर कप निकले रहते हैं, दूध वाले कप है ना, तो बच्चे इसमें दूध पीते हैं, हम लोग भी पीते हैं।
वो लेके जा भी पाएंगे निकालो चोखा वोखा।
तो संडे का दिन था तो ये घर में ही थे, तो बड़बड़ा रहे थे कि तुम्हारा खाना नहीं बनता है दोपहर तक, जबकि डेढ़ बजे का ही टाइम है, तो डेढ़ बजे तक खाना बन ही जाता है।
अब नेट का तो मैं कुछ नहीं बोल सकती क्यों चल रहा है।
लेकिन जब घर में रहते हैं ना तो इनको लगता है कि हम खा पी के एक बार दोपहर में सो जाएं।
खाने के बारे में पूछती कि क्यों नहीं बनाना बता भी देती।
तो इनका थाली लग गई है, आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए, मैं इनको दे देती हूँ खाना। तो प्लेट में जो है चोखा है, रोटी है, और उधर मैं सुबह बनाई थी दलिया, तो नहीं ख़त्म हुई थी, उसको भी।
बेटा तुम लोग चटाई नहीं बिछाए।